हेलो एवरीवन तो आज हम नेक्स्ट टॉपिक के तरफ बढ़ रहे हैं और आज हमारा जो टॉपिक है बहुत ही ज्यादा बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है मैं यहाँ पे लिख के आपको बताता हूँ एडबलो एस रूट 53 रूट 53 ठीक है इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों कि इसके बिना तो समझतों पे जो सेट अपप लगाते हो वह अधूरा रह जाएगा ठीक है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और कितना इंपॉर्टेंट है वह जब हम आगे theory की तरब बढ़ेंगे और lab की तरब बढ़ेंगे तब आपको पता चलेगा ठीक है हाँ अभी फिलाल में आपको इतना बता दू यह जो टॉपिक है रूट 53 यह दोस्तों यह DNS का रेप्लेस्मेंट है किसका रेप्लेस्मेंट है यह DNS और जैसे कि आपको पता है DNS करता क्या domain name system तो AWS वालों ने DNS के रेप्लेस्मेंट में आपको रूट 53 की service दी है तो अभी रूट 53 है क्या यह काम कैसे करता है कैसे functions यह हमें दिये हैं और इसको हम utilization कैसे करेंगे यह सारी चीजे discuss तो हम करेंगे ही मैं चाहता हूँ उससे पहले में थोड़ा सा DNS के वारे में overview दे दूँ आपको कि क्योंकि बहुत से ऐसे लोग है candidates है जो जुनको अभी तक DNS का concept क्लियर नहीं हुआ ठीक है हलाकि आप मेरी बात को दिल पे मत लेना मैं जो है वो सही बोल रहा हूं बहुत से ऐसे candidate होते हैं जिनको अभी तक DNS का concept क्लियर नहीं है और वो retirement के स्टेज पे आ चुके हैं लेकिन अभी तक उनका DNS का concept क्लियर नहीं हो तो मैं चाहता हूं कि मैं थोड़ा सा आपको DNS का overview दे दूँ पर ही DNS कैसे काम करता है ठीक है देर उसके बाद रूट 53 में बात करेंगे तो दोस्तों अगर मैं किसी से पूछता हूं कि DNS क्या है तो कई लोग मुझे यह बोलते हैं कि name to IP और IP to name to IP और IP to name resolve करने के लिए हम DNS को use करते हैं चलो यह बात तो सही है लेकिन अगर हम किसी से एक IT background के परसन अगर यही आंसर दे एक IT background का इंसान अगर इतना ही आंसर दे आपको कि भाई DNS का काम जो होता है name to IP और IP to name resolve कराना और उसके पीछे का background का setup उसको नहीं पता तो उसका background अधूर है आई-टी से मतलब हो हैंडिगाप आई-टी background में मेरे एक औरी क्योंकि दोस्तों कोई भी बता देगा DNS name to IP और IP to name resolve करता है लेकिन एक IT administrator के प्रस्पेक्टिव से आपको और भी ज्यादा बोले तो DNS की अंदर की functionality आपको पता होना चाहिए एक example देता हूँ देखो आजकल आप लोग पता है self-started गाड़ियां आ गई market में ठीक है तो हम क्या करते है अपना बाइक को self button press करते हो और start हो जाती है कार का button press के start हो जाती है तो यह चीज़ तो सबको पता है लेकिन अगर मैं नॉर्मल इंसान से पूछ हूँ जो mechanical background नहीं है भाई सब मुझे प्रोसेस बताओ कि self-start करने से पीछे का background का क्या process होता है तो आपको हाथ खड़ा कर देगा उसको नहीं आई लिया है ठीक है लेकिन एक mechanical engineer से अगर पूछे तो आपको समझा देगा उसको पता है और पता होना भी ज़रूरी है तो उसी तरीके से आपको DNS के पीछे का background आपको पता होना जरूरी है तब ही आप एक IT admin बोले तो IT department से आप बिलॉंग कर रहा है अगर कोई बोलता मुझा नहीं पता तो मैं कहता IT background से नहीं हो समझ आ रही है मेरी बात को चुछलो मैं थोड़ा सा एक DNS का overview आपको देना चाहता है तो for example समस्य ऐसे कि भाई यह एक company है और यह company है तो company है मार पास ठीक है यह समस्य है कि यह विप्रो नाम की company है विप्रो कंपनी है start-up हुआ था कभी भी मुझा नहीं पता यह विप्रो कंपनी है हम DNS के process को समझने के लिए को एक example पर ले रहे हैं है ना ऐसा हम समझने है कि मैं विप्रो कंपनी से बिलॉंग कर रहा हूं और यह दोस्तों आपका Google company है ठीक है यह DNS company है और यह Google company है sorry यह विप्रो कंपनी और यह Google company है अब विप्रो कंपनी ने क्या किया अपना यहां पर एक web server लगाया एक server लगा इसके उपर web hosting की और इसको एक IP address दे दिया इसका IP address यह 10.0.0.2 विप्रो का web server है ऐसे ही Google ने यहां पर अपना web server लगाया और इसका IP address गूगल ने क्या रखा अगर मैं बात करूँ कि मुझे विप्रो कंपनी का web server अक्सेस करना है तो IP address को हिट करूंगा एक्सेस कर लूगा मैं ऐसे हाला www.wipro.com www.google.com तो background में होता है कि मैं आपको समझाता हूं तो जबी भी विप्रो कंपनी स्टाटप की होगी ना दोस्तों तो उसने domain registered किया होगा domain name और आप सबको पता है विप्रो ने यह नाम registered किया विप्रो.com और Google ने भी किया है तो विप्रो ने भी registered करा है और Google ने भी registered करा है अब विप्रो और Google क्या की होगी इसके बाद इसके बाद विप्रो या गूगल ने क्या किया होगा अपनी company के अंदर एक यहां पर server लगाया होगा और इसको उन्होंने IP address दी होगी for example यह और इसके उपर domain बोने तो DNS install की होगा हो और इसको वो लोग DNS server बोल रहे है क्या बोल रहे है DNS server और इसके अंदर entry होगी इस तरीके से www.wipro.com और a record और विप्रो का web server ऐसे entry की यह होगी clear और इसे number of servers की entry उन्होंने किया होगा लेकिन विप्रो को एक questions आता है कि अगर यह server down हो गया तो यह entry कहा गई loss तो विप्रो ने क्या किया होगा एक web server एक और server यहां पर लगाया होगा इसको भी उन्होंने IP address assign की होगी मेरी बात को ध्यान से समझते जाना आपको लास्ट पर जाके समझ में आनी वाली में क्या बोल रहा हूँ अभी बहुत सारे लोगों के सार के उपर से निकल रही होगी एक और server यहां लगाया इसको भी IP address लिया और क्या किया इन दो इस यह वाले इसको उन्होंने primary DNS server बनाया और इसको उन्होंने क्या बनाया secondary DNS server बनाया और दोनों की बीच में synchronization लगा दिया कि भाइसदाव अगर यह डाउन हो तो यहां से response होगी ठीक है इसी तरीके से google ने भी किया होगा भाइस इसी तरीके से google ने भी किया होगा है अपना एक server लगाया होगा उसको एक IP address दी होगी इस तरीके से उसने एक IP address दी होगा 20.0.0.1 और यहां पर उन्होंने भी ऐसे entry मारी होगी www.google.com A record 20 यह चल अब मैं बात करता हूँ थोड़ा सा आगे अब यहां पर मालूब मेरी जॉइनिंग हो गई विप्रो में ठीक है मैं विप्रो में जॉइनिंग हो गई मेरी और विप्रो कंपनी ने मुझे एक laptop असाइन कर दिया ध्यान से समस्चाने मेरी बात को विप्रो कंपनी ने मुझे एक laptop असाइन कर दिया मैं सुबह 8.30 बजे विप्रो कंपनी का office जाता हूँ और अपने laptop को land पे लगाता हूँ तो मुझे IP address असाइन हो जाती है यह और मैं क्या करता हूँ सुबह सुबह जाता हूँ और टाइप करता हूँ URL पे https colon double slash www.google.com ठीक है दोस्तों तो मैं नाम हिट कर रहा हूँ अब मुझे कौन बताएगा गूगल का web server characters IP address कौन बताएगा तो पहले तो क्या होगा कि मेरे मैं अपने laptop के अंदर ही cache में पढ़ा ह कैसे लेकिन अगर मेरे cache में नहीं पढ़ा तो पढ़ा हुआ तो मैं किसके पास जाकर पूछूंगा तो मैं जाओंगा अपना विप्रो के internal DNS server के पास कहां जाओंगा अपने विप्रो के internal DNS server के पास जाओंगा query लेके कि भाई साब मुझे ना Google के web server के IP address देदो तो ये विप्रो का DNS server क्या करेगा अपने record में चेक करेगा उसके पास है की नहीं तो उसके record में तो होगा नहीं तो अपने cache में देखेगा और cache में भी नहीं होगा अगर cache में पढ़ा हुआ तो ये मुझे बता देगा लेक करेगा ये primary DNS server जाएगा इसके पास किसके पास दोस्तों यहां पर एक root hint DNS server होता है यह मैंने च्छोटा सा डॉट बना दे रहा हूं एक च्छोटा सा मैं यहां पर डॉट बनाता हूं आपको क्लियर होगा ये ठीक है बहुत ही च्छोटा होगी और च्छोटा होगी यह तो डॉट क्या है दोस्तों यह डॉट है root hint DNS server मैं बताऊंगा अभी और डिटेल में root hint DNS server इसको बोलते हैं तो मेरा विप्रो का DNS server क्या करेगा root hint DNS server के पास जाएगा और इससे जाकर पूछेगा www.google.com का address है क्या सेरे पास तो hint DNS server क्या बोलेगा मेरे पास www.google.com का address तो नहीं है लेकिन मेरे अंदर .com का address है किसका address है .com का मैं यह आपर बोत देता हूँ .com का है .uk का है .cn का है .in का है .in का है इन सब को हम कहते है top level domain मैं यह आपर लिख देता हूँ . top level domain server यह DNS server बोलो आप तो मेरा root DNS server बोलेगा कि मुझे www.google.com का address तो मेरे पास नहीं है लेकिन .com का है तो .com भाई साब बोलेंगे मेरे पास www का address तो नहीं है लेकिन Google का address है क्योंकि Google company ने .com के इंदर registered कराया विप्रो company ने .com के इंदर registered कराया तो .com के पास Google का address होगा . .com क्या करेगा मुझे Google का address बताएगा और जब Google का address बताएगा तो मेरे DNS server Google के DNS server के पास जाएगा और फिर पूछेगा भाई www.google.com का address ने दो तो Google का DNS server के आप बोलेगा यस मैंने इंट्री की है www की यह रही तो Google का DNS server क्या करेगा मुझे अपने web server के address मुझे देगा तो मेरे DNS server web server के address लेकर वापिस आ जाएगा और वापिस आने के बाद मुझे देदेगा यह मेरा laptop है और मैं क्या करेगा गूगल के DNS server के साथ गूगल का web server के साथ direct connection बनाँगा तो दोस्तों यह प्रोसेस होता है यह प्रोसेस होता है और ठीक उसी तरीके से अगर Google का कोई इंप्लॉई हिट करता है www.wipro.com तो ऐस फिर प्रोसेस बहीं चलेगी फिर यहां जाएगा .com के फसित मेरे पास आया इस तरीके से DNS जो होता है वो दोस्तों background में काम करता है तो यह मेरा root 53 कोई मतलब नहीं था यह समझाना था मुझे आपको बैग्रोंड में ऐसे काम करता है तो I think आप समझ गए होगे और अब next lab मेरा होगा next content मेरा होगा root 53 को थोड़ा सा understand कराना बही root 53 में में क्या क्या functionality मिलती है तो I hope यह चीज़े आपको समझ भी आई होगी चलो फिर next lab मेरा content रहेगा root 53 के उपर तो बाबाई वीडियो यहीं पर off करता हूं